हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि जल्द से जल्द आपको pregnant होना है तो आपका शरीर किस तरीके से रिस्पॉन्ड करेगा, किस तरीके से बॉडी की मैकेनिज्म होती है, स्पेशली प्रेगनेंसी जल्द से जल्द कंसीव करने के लिए। और आज हम डायग्राम के रूप में समझने वाले हैं, साथ ही साथ हम जानेंगे पोजीशंस के बारे में भी, साथ ही साथ हम जानेंगे कि कितने देर तक आपको वक्त तक लेटे रहना इंपॉर्टेंट होता है, कितने समय में आपका एक फर्टिलाइज्ड हो जाएगा हंड्रेड एंड वन परसेंट। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे बहुत सारे हेल्पफुल वीडियोस आपको आते रहते हैं जो कि कंसीव करने के लिए आपकी बहुत मदद कर सकते हैं और लाखों महिलाओं ने बहुत जल्दी से कंसीव भी किया है। तो चलिए without waste any time video को कर देते हैं स्टार्ट।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ कि फीमेल वजाइना के अंदर सीमेन कैसे डिपॉजिट होता है और क्या-क्या चीजें होती हैं। तो सबसे पहले हम बनाते हैं वजाइना को। महिला का जो वजाइना होता है वो कुछ ऐसा ही होता है और इस वजाइना के अंदर आपके सीमन को डिपॉजिट करना होता है, ठीक है। तो ये महिला का है वजाइना और जब आप इंटरकोर्स करते हैं तो इस तरीके से आपका पेनिट्रेशन होता है मेल का, ठीक है। तो यहाँ पे जो सेल्स आते हैं जब आपका डीप पेनिट्रेशन होता है तो ये सेल्स जब आप कांटेक्ट करते हैं तब निकलते हैं, ठीक है, आपके बर्थ कैनाल में डिपॉजिट होने के लिए। बट 70 टू 75% ऑफ, uh, सीमेन के साथ सेल्स जो है वो बाहर दोनों ही पैसेज से निकल जाते हैं। तो बहुत बार ऐसा फील होता है महिलाओं को कि अगर ये सेल निकल रहा है, अगर ये सेल बाहर आ रहा है तो हमें प्रेगनेंसी नहीं रुकेगी। बट मैं आपको बताऊं कि ये जो फीमेल का वजाइना है इसके अंदर एंटर होने के लिए यहाँ पे जो छोटा सा स्पेस है जहां पे कुछ क्वांटिटी में सेल रह गए हैं, ये कुछ क्वांटिटी यानी कुछ ड्रॉप्स के अंदर मिलियंस ऑफ स्पर्म्स होते हैं जो कि हेल्दी होते हैं, वो वजाइना के अंदर चले जाते हैं बर्थ कैनाल तक, ठीक है। और जो महिला की यूट्रस होती है, वजाइना के अंदर ही ऑर्गन्स और भी होते हैं, इनमें दो ओवरीज होती हैं, ये दो ओवरीज दोनों साइड्स में रहती हैं। ये ओवरीज के अंदर बहुत सारे एग होते हैं और ये एग जो होते हैं ये दोनों ही ट्यूब के सहारे मिले रहते हैं और ये राइट और लेफ्ट दोनों ही साइड होते हैं। ये दोनों साइड इस वजह से होते हैं क्योंकि हर एक मंथ में एक ही ओवरी एक रिलीज करती है, यानी इस ओवरी में भी बहुत सारे एग हैं, इस ओवरीज में भी बहुत सारे एग हैं, बट इन सभी ओवरीज, दोनों ही ओवरीज में जितने एग हैं उसमें से केवल ओनली एक एग हर महीने बनता है और इस ट्यूब में आ जाता है। तो इस ट्यूब में एक पैसेज होता है जो कि सेफ होता है, वहां पे आके ये जो एग है वो वेट करता है कितने देर का, तो ये वेट करता है ओनली ट्वेल्व आवर्स का, ट्वेल्व आवर्स का ही वेट करता है। तो ट्वेल्व आवर्स तक रहता है और उसी समय जब आपके ओवुलेशन का टाइम होता है, इसको हम ओवुलेशन भी कहते हैं, और ये जो सेल है आप उसी समय कांटेक्ट में रहते हैं तो ये बर्थ कैनाल में डिपॉजिट होने के साथ ही साथ इस ट्यूब के अंदर जो बचे हुए सेल होते हैं वो चले जाते हैं और इस एग को फर्टिलाइज्ड कर देते हैं। ओनली वन सेल ही, वन स्पर्म्स ही चाहिए फर्टिलाइजेशन के लिए और कॉन्सेप्शन के लिए, देन ये यूट्रस में जाकर के चिपक जाते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं आपको ये कहना चाहूंगी कि जब भी आप कांटेक्ट बनाते हैं और आपका ये सीमन निकल जाता है तो थोड़े से क्वांटिटी में जो स्पर्म्स बचे हैं वो आपको प्रेगनेंसी कंसीव कराने के लिए बिल्कुल कैपेबल हैं। बट फ्रेंड्स, आपको ध्यान ये रखना होगा कि जब आप कांटेक्ट में रहें तो आपका स्पेसिफिक पोजीशन डीप पेनेट्रेशन का होना चाहिए, यानी कि बिल्कुल वजाइना के पास ये जो, आ, मेल का पार्ट है वो डीप जाना चाहिए, तभी ये जो बचे हुए सेल है ये जल्दी से एक्टिव होके और एग तक पहुंच के उसको फर्टिलाइज्ड कर पाएंगे।
अब दोस्तों महिलाओं के मन में ये प्रश्न उठता है कि हमें कितने समय तक लेटे रहना चाहिए। जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक छोटी सी ड्रॉप में मिलियंस ऑफ स्पर्म्स होते हैं, तो जितने भी स्पर्म्स जाएंगे अंदर वो आपको प्रेग्नेंट बनाने के लिए कैपेबल है। तो आपको केवल फोर टू टेन मिनट्स तक लेटे रहना है, उतनी देर में ही ये अपना रास्ता तय कर लेते हैं। बहुत इनकी स्पीड होती है स्पर्म्स की, तो ये प्रेगनेंसी कंसीव करा देते हैं। साथ ही साथ बहुत सारे लोगों को लगता है कि कौन से पोजीशन में रहना चाहिए, तो देखिए स्पेसिफिक जैसे कि मैंने आपको बताया कि डीप पेनिट्रेशन जरूरी है, तो वो पोजीशन आपके लिए बेस्ट होगा। इसमें कंप्लीटली जो सेल होते हैं वो जल्द से जल्द एक तक पहुंच पाने में कैपेबल होते हैं और उनको हेल्प मिल जाती है। देन महिला की यूट्रस के अंदर कॉन्ट्रेक्शंस भी होते हैं जो कि ये सेल को पिक करने का काम करते हैं। तो आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप कोई भी पोजीशन को ट्राई करो, अगर आप टेन मिनट्स तक लेटे रहो तो भी आपको कंसीव होने के बहुत अधिक चांसेस होते हैं। कई सारी महिलाओं को लगता है कि हम इमीडिएट वॉशरूम चले जाएंगे, उठ जाएंगे तो ग्रेविटी की वजह से हमारा लिक्विड बाहर आ जाएगा, हम कंसीव नहीं कर पाएंगे। तो मेडिकल साइंस इस चीज़ को बिल्कुल नकारती है। उनका यही रिसर्चेस में साबित हुआ है, सामने आया है कि स्टडीज़ बताती है कि अगर थोड़ी सी भी लिक्विड महिला के अंदर चली गई है और बाद में आपने वॉश भी कर लिया, साफ कर लिया, आप यूरिन पास कराए तो आपकी प्रेगनेंसी नहीं रुकेगी, तो ऐसा नहीं है। उस कंडीशन में भी महिला की प्रेगनेंसी के बहुत अधिक चांसेस होते हैं। तो अगर आपको प्रेगनेंसी नहीं रुक रही है तो हो सकता है बिल्कुल छोटी सी कॉम्प्लिकेशन हो, हार्मोन का इशू हो, स्ट्रेस लेवल हो, जिसकी वजह से कंसीव नहीं हो रहा है, यूट्रस के अंदर कोई प्रॉब्लम हो सकती है जो कि आपकी ठीक भी हो सकती है मेडिकेशन से, या फिर पीसीओडी, पीसीओएस काफ़ी ज़्यादा आम चीज़ें हैं, इन वजह से नहीं हो पाता कंसीवमेंट। तो एक हेल्दी डाइट प्लान करना, एक हेल्दी लाइफ स्टाइल लेना, कुछ चीज़ें अपने हेल्दी डाइट में इंक्लूड करना, जैसे कि आपको फॉलिक एसिड इंक्लूड करना है, प्रोटीन की मात्रा इंक्लूड करनी है, आपको सीड साइकिलिंग करना बेहद इंपॉर्टेंट है, फ्रेश फ्रूट फ्रेश वेजिटेबल्स खाना ज़रूरी है, मॉर्निंग में वॉक करना ज़रूरी है या फिर आपको व्यायाम करना ज़रूरी है, योगा करिए जिससे कि स्ट्रेस लेवल आपका डाउन चला जाए। तो ये सारी चीज़ें करके चेंजेस आप बहुत जल्दी प्रेगनेंसी कंसीव कर सकते हैं। तो आइडियली हो आप आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे कि कितने समय लेट के रहना है, पोजीशंस कौन से ट्राई करना है, किस तरीके से मैकेनिज्म ऑफ बॉडी काम करता है आपको कंसीव कराने के लिए, गर्भधारण के लिए। सो फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो इंटरेस्टिंग लगी है, हेल्पफुल लगी है तो हर जरूरतमंद तक इस वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। अपना पूरा ध्यान रखिए, खुश रहिए, बी पॉजिटिव, कंसीव हो जाएगा, टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। मैं आपकी वीडियोस के थ्रू हर दिन हेल्प करती हूँ, तो मेरी वीडियोस को फॉलो करते रहिए। बहुत सारी महिलाओं को कंसीव हुआ है, आपको भी जरूर हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो से लेते हैं इजाजत। नेक्स्ट टाइम फिर से मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ जो कि काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी आपके लिए। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से शुक्रिया। Thanks for watching.